हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में प्रैक्टिस सेट नंबर 12 EDU TERIA का आप Bssc के लिए देख रहे हो। आज के इस क्लास में भी आपको टोटल 75 के आसपास जो जीके और जीएस का पोर्शन है उन दोनों को आपको देख लेना है। और देखिए जो लोग नए हो इस चैनल पे समझ लीजिएगा, सेट नंबर 12 के देखने के बाद 13, 14, 15 देखिए, मैथ्स और रीजनिंग का क्लास आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा। जो लोग नए हो एक बात और समझ लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आकर आप एक बार चेक कर लीजिएगा। बिहार सचिवालय के लिए 2-3 बुक आपका ख़त्म हो चुका है, उसे भी आप एक बार आकर ज़रूर देखिएगा। और भी काफ़ी सारा मटेरियल आपके लिए अवेलेबल है और काफ़ी कुछ अभी आना बाकी है, तो आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर ज़रूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। आइए सबसे पहले जीके जीएस का पोर्शन ख़त्म कर लेते हैं, फिर आपको मैथ्स को आराम से बताया जाएगा। नंबर 26 से चलिए, मैथ्स और रीजनिंग का क्लास आपको दिया जाएगा, निश्चिंत रहें इस बात के लिए। काफ़ी लोगों का मैसेज आ चुका है, जो लोग नए जुड़े हैं उनका बहुत सारा मैसेज आया है कि सर मैथ्स और रीजनिंग नहीं बताएंगे क्या? बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे, बताया जाएगा, थोड़ा सा आप इंतजार कर लीजिए। और टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किसका बहुलक है? नंबर 26 का ऑप्शन नंबर ए टेट्राफ्लोरोएथिलीन का ये बहुलक होता है टेफ्लॉन, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आज के क्लास में भी बहुत ज़्यादा डीप डिस्कशन नहीं आपको देखने को मिलेगा, बट डिस्कशन देखने को मिलेगा, क्योंकि ना जो क्वेश्चन आप देख रहे हो काफ़ी बार ये सब पहले आ चुका है प्रैक्टिस सेट में, तो आप उसे अगर ध्यान से देखे होंगे तो यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन होगा नहीं बिल्कुल भी। निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा right answer, H two S O four का। ध्यान रखिएगा, अ-, अम्ल वर्षा में सर्वाधिक मात्रा पूछेगा ना तो एच टू एस ओ फोर का, जो कि आपका लगभग 65% के आसपास होता है, ठीक है। नंबर 28 देखिए, आयोडीन आयोडीकृत लवण में रहता है, क्या रहता है? Option number D potassium iodide रहता है आयोडीकृत लवण में पूछेगा तो। सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी होती है? Option number A right answer हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। सोडा वाटर की बोतल खोलने पर कौन सा कार्बन डाइऑक्साइड रहता है? एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध के द्वारा जुड़ा हो उसे क्या कहते हैं? समझिएगा, एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध के द्वारा जुड़ा हो उसे आप क्या कहते हैं? Option number B right answer यहाँ पे होगा, एल्किन राइट आंसर होगा। नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? Option number C copper sulphate को आप नीला थोथा का रासायनिक नाम के रूप में जानते हैं, ठीक है। वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैस कौन सी होती है? तो देखिए नंबर 32 का वेल्डिंग में होने वाला होता है ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन रहता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, पेरियार अभ्यारण्य निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, बाघों के लिए कौन सा पेरियार अभ्यारण्य जो है ये फेमस है। वातावरण में किस गैस की कमी के कारण त्वचा के कैंसर के अवसर बढ़ जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए ओजोन की वजह से। ध्यान रखेंगे ओजोन की कमी से, ओजोन की कमी के होने की वजह से त्वचा का जो कैंसर होता है यह इसका अवसर बढ़ जाता है, क्योंकि आपको पता है सूर्य की पराबैंगनी किरण को ये अवशोषित करने का काम करता है। निम्न भारत में निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? Option number A right answer हो जाएगा सौर शक्ति। ऊर्जा संकट से आप क्या समझते हैं? ऊर्जा संकट का मतलब कोयला और पेट्रोल जैसा जो जीवाश्म ईंधन है इसके समाप्त यानी कि खत्म होने का खतरा होता है, इसी को आप ऊर्जा संकट के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर देखिए, बांदीपुर कर्नाटक में तो है, मानस तो असम में है, पेरियार आपका केरल, सिमलीपाल, अच्छा सिमलीपाल मध्य प्रदेश में बताइए तो सिमलीपाल कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में ना होकर के ये कहाँ पे है बताइए। कमेंट आप, आप कमेंट भी कर सकते हैं चाहे तो। देखिए ये आपका ओडिशा हो जाएगा, ठीक है, कहाँ पर? तो ओडिशा में है आपका। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? अगर आपने देखा होगा तो आपको ज़रूर याद होगा, बचपन में अगर आप नेशनल चैनल कभी देखे होंगे तो आपको ज़रूर याद होगा चंद्रकांता। चंद्रकांता के देवकी नंदन खत्री थे। और फ्रेंड्स देखिए बुक एंड उनको जो ऑथर हैं उनका क्लास अभी तक अगर आपने नहीं देखा है तो आप एक बार ज़रूर बुक और उसके जो है ऑथर जो हैं यानी कि पुस्तक और उनके लिखने वाले लेखक के बारे में आपको एक क्लास लूसेंट ऑब्जेक्टिव का दे दिया गया है। जो लोग अभी तक इस टॉपिक पे कमांड नहीं कर पाए हैं एक बार आप उस क्लास को देखिए। ऊपर आपको यहाँ पे आई बटन में क्लास का लिंक मिलेगा, आप इसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। अगर आप क्लास को देख लेते हैं उसमें आपको दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस पुस्तक और उनसे रिलेटेड जो नाम है वो आपको दिया जा चुका है, उसे आप ज़रूर देखिएगा। आपके हर एक प्रैक्टिस सेट में दो से तीन बुक आपको देखने को ज़रूर मिल रहा है। आप अगर नोटिस किए होंगे, कुछ कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं काफ़ी कुछ नोटिस करते हैं, उन्होंने ही ये बात सजेस्ट करवाया था, समझाया था कि सर आप इस बात को देखिए, उपन्यास वगैरह बुक वगैरह से दो तीन सवाल हर एक सेट में आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। आप अगर एनालिसिस करते चल रहे हैं किस तरह के पैटर्न पे क्या क्या बताया जा रहा है तो आपका एग्जाम बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चंद्रकांता के देवकी नंदन खत्री याद रखिएगा। विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी, सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के नाम से आप जानते हैं मनाया जाता है। सोलह अगर आपका पूछेगा सितंबर को, तो आप जानते हैं सोलह सितंबर को ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। 21 सितंबर को बताइए क्या मनाया मनाया जाता है? विश्व शांति दिवस मनता है। और 21 फरवरी को वर्ल्ड जो आपका मातृभाषा दिवस है ये मनाया जाता है 21 फरवरी को। यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहाँ पर है? अच्छा खासा क्वेश्चन है, बताइए। यूरोपीय संसद का मुख्यालय पूछा है ना, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी, लग्जमबर्ग में यूरोपीय संसद का मुख्यालय है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म यहाँ पे सही से मैच किया हुआ नहीं है बताना है। देखिए मोसाद इजराइल का है, सही है। शावाक इराक का नहीं है बल्कि ये ईरान का हो जाएगा, यही आपका यहाँ पे गलत है। इराक के बारे में अगर पूछेगा यह इराक की गुप्तचर संस्था का नाम क्या है तो आपको बताना है अल मुखबारात, ठीक है। फिर आपका जैसे नाइचो जापान और मुखबरात आपका होगा मिस्र, यहाँ पे ये सही मैच किया हुआ है। बताइए कि किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह जो है प्रतीक जो है वो आपका शेर है? ऑप्शन नंबर सी नीदरलैंड का है। यह क्लास भी आपको दिया जाएगा, इसे भी आप एक बार देख लीजिएगा, प्रतीक चिन्ह कौन सा कहाँ का क्या है। देखिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू किया था? Option number A Lord Wellesley के द्वारा सत्रह सौ सत्रह सौ निन्यानवे में, ठीक है, कब? सत्रह सौ निन्यानवे में सारे समाचार पत्र वगैरह पे सेंसर बैठा दिया गया था। मुंगेर के बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? बहुत बार यह सारा क्वेश्चन आपको बताया जा चुका है। ऑप्शन नंबर सी, बाकस्त भूमि की वापसी की मांग करना था मुंगेर मुंगेर का जो आपका बरहिया ताल का विरोध का उद्देश्य रहा था। निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? Option number D right answer हो जाएगा, कार्बर्ट को ना फ्रांसीसी कंपनी का जनक माना जाता है। कहाँ पर? भारत में। बताइए कि किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा नागपुर अधिवेशन, जो आपका 1920 में हुआ था। इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने नागपुर अधिवेशन में ही ना रियासतों के प्रति अपनी नीति की मतलब की घोषणा करके उनको शासक से यह मांग किया था कि प्रजा को ना पूर्ण उत्तरदायी सरकार के रूप में मतलब मिलना चाहिए, दिया जाए। बताइए ऋग्वेद की मूल लिपि जो है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ब्राह्मी होगा। भगवान बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर? ऑप्शन नंबर डी श्रावस्ती में सबसे ज़्यादा दिए थे। अगर पहला उपदेश पूछेगा बताइए कि भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश जो है वो कहाँ पर दिया था, क्या बताइएगा? सारनाथ आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
पहला उपदेश सारनाथ में दिया गया था। अशोक ने किस अभिलेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख किया है? दक्षिण भारतीय राज्य का उल्लेख अशोक के ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे हो जाएगा ए राइट आंसर, द्वितीय मुख्य शिलालेख में किया गया था। ठीक है, बताइए खजुराहो के मंदिर किस धर्म से संबंधित है? तो खजुराहो का मंदिर हिंदू धर्म और जैन धर्म से संबंधित है। Option number D right answer. गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? Option number B right answer, Alauddin Khilji के द्वारा गृह कर लगाया गया था सबसे पहले। भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली से निर्मित यानी कि बना है वो कौन सा मकबरा है? ऑप्शन नंबर बी बलबन का मकबरा जो है यह पहला मकबरा है जो शुद्ध इस्लामी शैली के रूप में यह बनाया गया है। नेक्स्ट है नंबर 53, एक्सिमो कहाँ के खानाबदोश शिकारी हैं? Option number A right answer, Greenland के एक्सिमो खानाबदोश शिकारी हैं। फ्यूजियामा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? Option number D right answer हो जाएगा, फ्यूजियामा ज्वालामुखी पूछेगा कहाँ पर, तो जापान में है। भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई। चेन्नई का जो चेन्नई जो एक कृत्रिम बंदरगाह है और यह भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह है, ध्यान रख लीजिएगा इस बात का। भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल कहाँ पर स्थापित किया गया था? Option number A right answer हो जाएगा कानपुर में भारत में पहला ऊनी वस्त्र का मिल की स्थापना की गई थी। पूछेगा कब, यह भी पूछ सकता है ना, 1876 ईस्वी में किया गया था। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन नंबर डी वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में आपका बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी। जलोढ़ मिट्टी में किसकी बहुलता बहुलता जो है ये सबसे ज़्यादा होता है? Option number A right answer potash की सबसे ज़्यादा बहुलता होती है। यहाँ पे बताइए कौन सी सहायक नदियाँ कृष्णा की नहीं है, यानी कि कृष्णा की सहायक नदी इन सब में से कौन सा है जो नहीं है? तो ऑप्शन नंबर जो आपका है ना बी है, वर्धा नहीं है। ठीक है, तो वर्धा नहीं है, ध्यान रखेंगे। बाद बाकी पंचगंगा, कोयना, घाट प्रभाव ये सारे कृष्णा की ही क्या है, सहायक नदी है। अगर पूछेगा कि वर्धा जो है ना आपका, बताइए तो ये किसकी सहायक नदी है, यह भी पूछा जा सकता है। तो आपको किसका बताना है, गोदावरी का। कृष्णा का ना होकर के यह गोदावरी की सहायक नदी है। बताइए कि क्यूरोसियो की जलधारा के संबंध में कौन सही है?
तो क्यूरोसियो की जलधारा जो है ना, प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है, ध्यान रखिएगा। किसी राज्य में विधान परिषद की संरचना अथवा जो विघटन है किया जा सकता है, तो बहुत ही ज़्यादा इजी, ऑप्शन नंबर बी संसद के द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को निम्न में से कौन सा अधिकार प्राप्त नहीं है? ऑप्शन नंबर बी न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का अधिकार ना राष्ट्रपति जी को नहीं दिया हुआ है, नहीं दिया गया भारतीय संविधान में। भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन है जो धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो ऑप्शन नंबर ए, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, यह जो है ना धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही व्याख्या किया गया है। यदि भारतीय संघ में नए राज्य का सृजन किया जाता है तो संविधान की किस अनुसूची का संशोधन करना होगा? पहला अनुसूची ही, प्रथम अनुसूची में अगर राज्य का मतलब उद्घाटन मतलब बनाना वगैरह होता है ना, तो प्रथम अनुसूची में सुधार करना होता है, उसी में मेंशन करना होता है। भारतीय संविधान निम्न में से कौन से समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन नंबर डी, आर्थिक समानता में। कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संबंधन से संबंधित है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन, ध्यान रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए यह जिम्मेदार है, इसमें दिया हुआ है। संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो वास्तविक में अगर पूछेगा ना तो प्रधानमंत्री ही होते हैं सर्वे सर्वा, मगर राष्ट्रपति सबसे हेड पोस्ट पर आते हैं। क्षेत्रीय परिषदों का सृजन हुआ है, ऑप्शन नंबर बी संसदीय कानून के द्वारा क्षेत्रीय परिषद का सृजन किया गया है। यहाँ पे आपको अच्छा रीजनिंग का है, एक सवाल देखिए तो क्या है, तीन पाँच छः बारह बारह क्या होगा? देखिए तीन में आप गुना करेंगे दो से, यहाँ पे छः आएगा, छः में गुना करिए दो से बारह आएगा, बारह में गुना करिए दो से आपका चौबीस आएगा। पहला तो ये पैटर्न है। दूसरा देखिए पाँच में आप सात जोड़िए क्या आएगा, बारह, बारह में आप यहाँ पे क्या जोड़िए, फिर सात जोड़िए क्या आएगा, उन्नीस आएगा ना। तो इस पैटर्न पे आपका बताइए है, बिल्कुल ये हो जाएगा आपका राइट आंसर यहाँ पे। नहीं नहीं ऐसी मतलब छः बारह चौबीस, ये तो यहाँ पे है, ठीक है, हाँ चौबीस तो यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह आपका हो जाएगा उन्नीस, यहाँ पे राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर देखिए ए आपका यहाँ पे सही है, ठीक है। आइए नेक्स्ट अब चलते हैं वन हंड्रेड कितना के आसपास, टेन फिफ्टीन के आसपास देखिए वन हंड्रेड एटीन पे आइए। प्रकाश संश्लेषण वनस्पति कोशिका में स्थित इन सब में से कहाँ पर होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बताइए। प्रकाश संश्लेषण क्या होगा यहाँ पे, वनस्पति कोशिका में स्थित कहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट में होता है। किस वर्ग के पौधे को पादप वर्ग के उभयचर के रूप में आप जानते हैं?
ऑप्शन नंबर बी ब्रायोफाइटा को आप पादप वर्ग के उभयचर के रूप में आप इसे जानते हैं। मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सोचने, बुद्धिमानी, यादाश्त और सीखने की क्षमता जैसी क्रियाओं को प्रेरित करते रहता है? तो ऑप्शन नंबर बी जानते हैं आप, सेरेब्रम के द्वारा ये सारा काम किया जाता है। निम्नलिखित में से किसे मानव शरीर की जैव रसायन प्रयोगशाला भी कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी लीवर को। शैव शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि इकोसिस्टम के निम्नलिखित में से किस स्तर में आता है? शैवाल जो है ना, ऐसे समझिए, शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र के किस स्तर में आता है? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी, उत्पादक के रूप में आप इसे जानते हैं। कौन सा जीव वर्मी कंपोस्टिंग में मदद करता है? Option number D right answer, केचुआ जो है ना ये वर्मी कंपोस्टिंग में हेल्प करता है। वसा का पाचन करने वाला एंजाइम लाइपेज निम्न में से किसके द्वारा ये स्रावित होता है? तो ऑप्शन नंबर सी अग्नाशय के द्वारा। यहाँ पे बताइए कौन सा रोग संक्रामक रोग के अंतर्गत आता है? ऑप्शन नंबर ए क्षय रोग जो है ना ये संक्रामक रोग के अंतर्गत ये आता है। 126 पे आइए। टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो टर्नम टर्नर सिंड्रोम में पूछेगा, बताइए क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 45 आपको बताना है गुणसूत्र। पीयूष ग्रंथि जिसे आप पिट्यूटरी ग्रंथि के भी नाम से जानते हैं, बताइए कि इसमें इससे स्रावित होने वाला हार्मोन कौन सा होता है? तो देखिए यहाँ पे आपका ना S T H, A C T H और ए डी एच ये सभी होते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पे याद रख लेना है, ठीक है। अगर इसका वेट पूछेगा, वेट कितना होता है, तो लगभग जीरो पॉइंट सिक्स ग्राम के आसपास, ये आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे कौन सुमेलित है बताना है। देखिए जॉन गुटेनबर्ग के द्वारा प्रिंटिंग प्रेस का, थियोटर मैन के द्वारा लेजर का, सोल्स के द्वारा टाइपराइटर का और जेम्स के द्वारा पकल, जेम्स पकल के द्वारा ना ये मशीन गन का ये मतलब वो किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देख लीजिएगा राइट आंसर जो होगा। जब हम बर्फ को पानी में डालते हैं तो उसका आयतन का कितना भाग पानी के नीचे रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए क्या होगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी नौ बटे दस भाग जो है पानी के अंदर रहता है, ध्यान रखिएगा। और वन बाई जो टेन आपका बचेगा ये कहाँ रहता है, पानी के ऊपर रहता है। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का जो बल है, बताइए इन चारों में से क्या होगा। चाहें तो वीडियो को रोक लीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी राइट आंसर होगा, उनकी द्रव्यमान के गुणज के समानुपाती होता है, ठीक है। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार अगर दो वस्तुओं के बीच का बल उनके द्रव्यमान के गुणज के ये समानुपाती होता है, अगर नहीं मतलब ये समानुपाती होता है, ये ध्यान रखिएगा। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, इस सिद्धांत को पेश करने वाले पहले व्यक्ति बताइए कौन थे? Option number C Nicolaus Copernicus के द्वारा सबसे पहले कहा गया था पृथ्वी जो है ना सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है।
बताइए, जल के हिमीकरण के कारण हो, जल के हिमीकरण के होने पर इसका ताप क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, अपरिवर्तित रहता है, ध्यान रखिएगा। नंबर 133 बताइए, कह रहा है कि आर वन और are to दो प्रतिरोध समानांतर में जुड़ा है, प्रतिरोध आर वन और are to का अनुपात आपको दिया है, आर वन और are to में प्रवाहित विद्युत का अनुपात आपको बताना है कितना होगा। तो आप जानते हैं V equal to I R होता है, ठीक है। इसे सॉल्व करेंगे, आर वन जो अनुपात are to हो जाएगा आपका चार अनुपात एक हो जाएगा, और जब इसे आई मतलब यानी कि आपसे क्या पूछा है, विद्युत का अनुपात पूछा है ना, तो आपका I one I to बराबर आपका वन रेशियो फोर यहाँ पे निकल के आएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। कोशिश किया जाएगा ना इस तरह का क्वेश्चन अगर आपके लिए हो सकेगा, काफ़ी सारा आपको सॉल्व करवा दिया जाएगा। विद्युत परिपथ में सेफ्टी फ्यूज का तार का प्रयोग क्यों किया जाता है, प्रयोग का तार जो किया जाता है कहाँ पर किया जाता है ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी गलन बिंदु पर किया जाता है विद्युत परिपथ में किसका, सेफ्टी फ्यूज तार का यूज। किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने पर उसकी गतिज ऊर्जा बताइए कैसी होती है, तो ऑप्शन नंबर डी उसकी चौथाई हो जाएगी। भारत सरकार ने मलेरिया उन्मूलन का जो उपलब्ध ये जो लक्ष्य है ना वो कब तक के लिए रखा है, मलेरिया को कब तक मतलब मलेरिया मुक्त बनाना है भारत को, वर्ष 2030 तक बनाना है, ध्यान रखेंगे। टीबी मुक्त पूछेगा 2025 तक, और सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त अगर पूछेगा वर्ष 2022 में ही लक्ष्य है। देश में सिंगल यूज प्लास्टिक का उत्पादन एवं प्रयोग को किस तिथि से पूर्णतः प्रतिबंध किए जाने की घोषणा की गई है? चलिए 22 तो आपको बता दिया गया, बताइए 1 जून या 1 जुलाई से, कब से? ऑप्शन नंबर बी 1 जुलाई 2022 से ये किया गया है। किस फार्मूला वन खिलाड़ी को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया? यह आपको प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम फर्स्ट में काफ़ी अच्छे से डीप डिस्कशन के साथ आपको बताया गया था। Option number C Lewis Hamilton को ये फार्मूला वन के खिलाड़ी हैं जिसे कि नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया जा चुका है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई? Option number D right answer Soma Mandal जो है ना, ये सेल की पहली महिला अध्यक्ष बनने का रिकॉर्ड इन्होंने अपने नाम किया है। देखिए कि आरबीआई ने आरटीजीएस सुविधा को चौबीसों घंटे सातों दिन चालू करने की बात कही है। बताइए इसका पूरा नाम क्या है? इसके लिए भी क्लास आपके लिए मिल जाएगा, आप उसे भी आई बटन में ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। Option number C real time gross settlement system के नाम से आप किसे जानते हैं? आरटीजीएस का ये फुल फॉर्म होता है। भारतीय नौसेना ने किस देश की नौसेना के साथ बोंगो सागर युद्धाभ्यास अक्टूबर 2022 में, अक्टूबर, अच्छा अक्टूबर यहाँ पे नहीं था फ्रेंड्स, ये तो 2000 मई में हुआ था, 25 मई 2022 को ये हुआ था, ठीक है। बताइए किसके साथ हुआ था? गलती से यहाँ प्रिंट हो गया होगा।
ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बांग्लादेश के साथ भारतीय नौसेना ने बोंगो सागर युद्धाभ्यास किया। वर्ष 2021 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो option number A Maria Ressa और दमित्री मुराटोव को, दोनों को मिला है, एक साथ दिया गया है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, टोटल पांच पदक जीते हैं। पांच मतलब क्या, स्वर्ण पदक जीते हैं, टोटल पांच पदक नहीं, पदक टोटल पूछेगा तो कितना, याद रखिएगा उन्नीस टोटल जीता गया था भारत के द्वारा। फूमियो किशिदा किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ले ली? ऑप्शन नंबर सी जापान के प्रधानमंत्री के रूप में फ्यूमो किशिदा ने प्रधानमंत्री की शपथ ली है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसी देश की प्रथम मुस्लिम महिला कुश्ती कोच बनाई गई है? प्रथम महिला जो मुस्लिम महिला है ये कुश्ती कोच बनाई गई है, तो option number B Fatima Bano बनी है। मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता? Option number C Harnaaz Kaur Sandhu के द्वारा ये जीता गया है। एक दो नाम आपको ध्यान आ रहा होगा, सुष्मिता सेन भी पहले जो जीत चुकी हैं वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। एक 147, बताइए कि एफडीआई का पूर्ण रूप क्या है? यहाँ पे भी देखिए फुल फॉर्म का आपका सवाल, दो सवाल तीन सवाल दिख ही गया, हर एक सीट में मिल ही जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, जानते हैं आप एफडीआई का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। एक वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा के भीतर उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी सकल घरेलू उत्पाद के नाम से आप जानते हैं। निम्नलिखित में से किस मुद्रा को व्यापक मुद्रा या फिर सुलभ मुद्रा के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर तीसरा यहाँ पे सी वाला हो जाएगा, एम थ्री को आप जानते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी वस्तुओं और सेवाओं पर लगाया जाने वाला अप्रत्यक्ष कर का कौन सा स्लैब लागू नहीं होता है? मतलब यहाँ पे कौन सा कोई गलत दिया हुआ है क्या, ये देख के आपको बताना है। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि टोटल चार तरह का, पाँच, फिर आपका बारह, अठारह और अट्ठाईस परसेंट का जीएसटी चलता है। ये जो ऑप्शन नंबर बी है दस परसेंट, ऐसा तो होता नहीं है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। चलिए तो अभी आपने फ्रेंड्स टोटल देखा कितना, 150 क्वेश्चन में से आज की इस क्लास में आपको जीके और जीएस का जो पोर्शन था, करेंट अफेयर्स वगैरह सारा कुछ कवर करवा दिया गया है। आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास के पीडीएफ के लिए आप सबसे पहले टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा। नीचे में आपको टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से सबसे पहले आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। लगभग तीन हज़ार के आसपास बच्चे उसमें जुड़े हुए हैं।
इसके बाद अगर आप टेलीग्राम यूज नहीं करते हैं, काफ़ी लोग नहीं यूज करते हैं, तो आपके लिए मेरे तरफ से स्पेशली एक बेनिफिट दिया जाता है। हर एक क्लास के बाद आपको या क्लास में ही बताया भी जाता है। नंबर को आपने देखा, हर एक क्लास में आप देख रहे हैं, फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं, देख लीजिएगा, nine five seven six eight four three five five zero. इस नंबर पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज करिएगा। अगर आप व्हाट्सएप चलाते हैं तो क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। बट कोशिश करना है, अगर आप टेलीग्राम ग्रुप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं तो वहाँ पे कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे बिना कहे आपको टेलीग्राम पे सारा पीडीएफ मिल जाता है और भी काफ़ी सारा मटेरियल आपके लिए टेलीग्राम पे अपडेटेड रहता है। व्हाट्सएप पे आपको हर बार मैसेज करके कहना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी सारा हज़ारों की संख्या में मैसेज है जो पेंडिंग में रहता है, देखना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। ठीक है, जो आपका सवाल सही रहता है, वैलिड सवाल रहता है, उसका जवाब भी दिया जाता है। आपकी बातों को जो आप वहाँ पे मैसेज करके बताते हैं वहाँ पे भी आपका देखा जाता है। जो सही रहता है वो आपके ABC ACADEMY पर आपके लिए करवा दिया जा रहा है। इस बात को आपको, ये बात आपको पहले से पता चल ही गया होगा। ठीक है, तो कोशिश करिए टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाने का। ठीक है, अगर आज का क्लास अच्छा लगा होगा तो अब आप वीडियो को क्या करिएगा, लाइक कर दीजिएगा। बिहार सचिवालय के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। क्लास देखने के लिए आपका thanks.